नमस्कार साथियों, एक मैं बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ साझा करने वाला हूँ। क्या E P S ninety five national action committee का 19 तारीख को जो अधिवेशन होने वाला था वो हो पाएगा? आपको इसलिए संभावनाएँ बता रहा हूँ क्योंकि ये संभव ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ये संभव नहीं हो पाएगा। उसके पीछे वजह ये मुझे जहाँ तक समझ में आ रहा है कि धारा 144 Lucknow में लगा दी गई है। हालांकि ये पूरी इन्फॉर्मेशन का डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर मिल जाएगी और socialbiku डॉट को के वेबसाइट पर भी आप जाकर पूरी इन्फॉर्मेशन को पढ़ सकते हैं। आपको जाना है socialbiku डॉट सी ओ की वेबसाइट पे, वहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। लेकिन आपको बता दें कि इसके पीछे वजह यह है कि Lucknow के जो, आ, जो अभी कोरोना का नया वेरिएंट फैला हुआ है अभी देश में, और इसको ध्यान में रखते हुए Lucknow के प्रशासन ने ये एप्लीकेबल किया है, जिसे 5 जनवरी 2022 तक के लिए बढ़ाया गया। जैसा कि आप देख पा रहे हो, Lucknow में धारा 144 कमिश्नरेट में 5 जनवरी 2022 तक लागू रहेगी। विधान भवन व आसपास के क्षेत्र के दायरे में आने वाले लोगों की विशेष सुरक्षा रहेगी, मतलब आप उस क्षेत्र में नहीं जा सकते हैं। और इसके परिधि के 1 किलोमीटर पर तांगा ज्वलनशील पदार्थ लेकर आपको जाना प्रतिबंधित रहेगा। इंटरनेट सोशल मीडिया पर अफवाह फैलाने वालों और आपत्तिजनक पोस्ट वालों डालने वालों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। विशेष बात है आपको बता दें कि धारा 144 से जुड़ जुड़ी हुई होती है। Lucknow के सारी Lucknow में सरकारी दफ्तर व विधानसभा के आसपास 1 किलोमीटर में कोई इसी प्रकार का कोई शूटिंग नहीं होगा। Lucknow में जो कंटेनमेंट जोन होता है उसे छोड़कर शेष स्थानों पर पचास फीसदी के साथ रेस्टोरेंट खुलेंगे, मल्टीप्लेक्स चलेंगे, जिम चलेंगे सिर्फ पचास फीसदी के साथ, और जो स्विमिंग पूल रहेगा वो पिछले पहले की तरह ही प्रतिबंधित रहेगा। Lucknow में बिना अनुमति के 5 या उससे अधिक व्यक्ति किसी एक जगह पर कोई जुलूस नहीं निकाल सकते हैं। सार्वजनिक स्थान पर 5 या इससे अधिक व्यक्ति एक साथ इकट्ठा नहीं हो सकते हैं। Lucknow में किसी तरह की रैली पूर्ण रूप से प्रतिबंधित कर दी गई है और इसके साथ ही किसी तरह का शस्त्र प्रयोग भी प्रतिबंधित कर दिया गया है। Lucknow में शादी समारोह व अन्य आयोजन में व्यक्तियों की उपस्थिति बंद स्थानों पर एक समय में सिर्फ 100 लोग हो सकते हैं, कोविड प्रोटोकॉल के तहत वहां पर जा सकते हैं। Lucknow में बिना मास्क के चलना, सार्वजनिक स्थानों पर थूकने पर भी कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा अन्य प्रतिबंध लागू होंगे जो कि धारा 144 के अंतर्गत आते हैं और कोविड प्रोटोकॉल फॉलो करना जरूरी हो गया है। सवाल उठता है कि क्या E P S ninety five N A C का राष्ट्रीय अधिवेशन संभव है? आपको बता दें कि राष्ट्रीय अधिवेशन Lucknow में होने वाला था, जिसमें बुजुर्ग पेंशनर्स पेंशन वृद्धि की मांगों को लेकर और अन्य मांगों को लेकर प्रदर्शन करने वाले थे। तो जो भी इसका अपडेट आएगा वो मैं आपके साथ साझा करूंगा, लेकिन अभी के लिए आपको बता दूं कि ब्रेकिंग news यही है कि Lucknow में धारा 144 लगाया जा चुका है और ये कई मीडिया इसको कवर कर चुके हैं। आप कई प्रसिद्ध जो मीडिया चैनल हैं वहाँ पर भी जाके देख सकते हैं, आप गूगल भी करके देख सकते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन ऑथेंटिकेट आपको इन्फॉर्मेशन जो साझा की जा रही है socialbiku के माध्यम से। socialbiku हमेशा आपको जेन्युइन और ऑथेंटिकेट इन्फॉर्मेशन ही साझा करता है। आशा करते हैं जानकारी पसंद आई होगी। राय कमेंट में दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको डिस्क्रिप्शन के लिंक में दी गई है, वहाँ से भी आप जाके पढ़ सकते हैं।